हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. लो जी, एक बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन लेके आप लोगों के साथ, आप लोगों के सामने पेश हो गए हैं जी, ठीक है। और बड़ी अच्छी डिस्कशन है गाइस, बड़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोगों के बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। किसी भी तरीके का लाइक आप कैटेगरी के लिए आप अप्लाई कर रहे हो या कर चुके हो, आपका वर्क परमिट आ गया है, स्टडी परमिट आ गया है, या फिर आपने अप्लाई किया हुआ है Canada की पीआर के लिए अप्लाई किया, जो भी आपकी कैटेगरी है गाइस, सब लोगों के लिए ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। और मुझे आप लोगों की भी हेल्प चाहिए, मुझे आप लोगों का भी व्यू पॉइंट चाहिए कि आप लोग क्या सोचते हो। गाइस, बात स्टार्ट हो रही है काम की। बहुत सारे लोग इसी चीज़ पे डिस्कशन कर रहे हैं आज की डेट में कि भाई काम है या नहीं Canada में, ठीक है जी। आपने वीडियोस भी देखी होंगी गाइस सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे कि भाई आ, दो चार पोजीशंस हैं और लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं। कुछ लोग कहते हैं यार कि भाई ये सब फेक है, लोगों को डराने के लिए है, या ऐसा नहीं होता, एक जो एक दो जगह पे ऐसा हो सकता है, सब जगह पे ऐसा नहीं होता, ठीक है। चलो गाइस, हो सकता है भाई कि आ, आज की डेट में आ, मतलब लोगों को, और यही चीज़ है guys, this is very true कि लोगों को आज की डेट में स्पेशली अगर मैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की बात करता हूँ, जॉब्स को लेके प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है जी। फिर भी गाइस लाइक जब वीडियोस देखने के बाद भी जो लोग दिखाते हैं कि भाई इतनी लंबी लंबी लाइनें हैं, कुछ लोग ये बोल रहे हैं आज की डेट में कि भाई हम भी जब लाइक 2015 में, 16 में, 17 में, 18 में, 19 में, ठीक है जी, कि हमारे टाइम पे भी लाइक कितना कुछ होता था, ये होता था, वो होता था, ठीक है भाई। उस टाइम पे इंटरनेशनल स्टूडेंट कहाँ था इतना। हम मैं भी आया था गाइस 2019 में, कोई लाइनें नहीं भाई, कुछ भी नहीं। मैंने दबा के सिक्योरिटी की है, दबा के, ठीक है ना। उस टाइम पे कुछ नहीं था। मेरे काफ़ी दोस्तों ने गाइस रेस्टोरेंट में जॉब किया, ईजिली मिल गई। और ब्रैम्पटन में मेरे काफ़ी नोन थे गाइस, ईजिली उनको वेयर हाउस में, लॉजिस्टिक में काफ़ी काफ़ी जॉब्स मिली हैं भाई। लेकिन जैसे जैसे स्टूडेंट्स बढ़ते गए और थोड़ा सा मार्केट स्लो हुई, दिक्कत आ गई। It's not like कि हाँ भाई जॉब्स कम नहीं हुई हैं, जॉब्स डेफिनेटली गाइस कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ा है, ठीक है। और मैं द सेम टाइम ये भी नहीं कहता कि जॉब्स मार्केट में है ही नहीं, जॉब्स हैं मार्केट में, but as compare to last year या उससे लास्ट ईयर भाई बहुत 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 ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, ठीक है जी। उसका गाइस दूसरा, अब जॉब्स ना मिलने का दूसरा कारण ये भी तो देखो ना, बच्चे इतने ज़्यादा आ रहे हैं यार, और सिर्फ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स नहीं भाई, बाकी कैटेगरीज भी तो देखो, इमिग्रेंट्स कितने आ रहे हैं। पाँच लाख, ऑलमोस्ट पाँच लाख का इनका टारगेट है भाई एक साल का इमिग्रेंट साल लेके आने का यहाँ पे, जस्ट इमेजिन। तो भाई जॉब्स तो डेफिनेटली यार इफेक्ट करेंगी ना, ऊपर से मार्केट स्लो है, ठीक है ना। तो अगर गाइज कोई आपको ये बोल के Canada में बुला रहा है आज की डेट में कि भाई आ जाओ, जॉब्स ही जॉब्स है, ये है वो है, तो प्लीज़ कुछ भी स्टेप लेने से पहले, कुछ भी डिसीजन लेने से पहले you need to give it a thought.
ठीक है, उसके साथ साथ ये भी तो आपने देखना है ना भाई कैसी जॉब चाहिए आपको। ऐसा ना हो कि हाँ जी आप इंडिया में प्रॉपर सेटल्ड हो और यहाँ पे फिर आप वेयर हाउसिंग में लेबर जॉब कर रहे हो, उस चीज़ के लिए थोड़ी आओगे आप। तो आपको प्रॉपर सारी चीज़ें देखनी है। और गाइज प्लीज़ वो मत सोचना कि हाँ जी भाई किसी ने 2019 में या 20 में ये किया था मैं भी कर लूँगा। भाई ऐसे नहीं होता कभी भी। हर साल लाइक हर टाइम पीरियड एक अलग हो गया ना, हर सिचुएशन अलग है, सर्कमस्टांसेस अलग हैं, सिचुएशन अलग हो सकती है। It's not like कि हाँ जो चीज़ 2020 में हुई 2023 में भी होगी। ये कहाँ, ये ये भाई अपनी अंडरस्टैंडिंग क्लियर रखो, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ 2021 में हुई है वो 2023 में भी हो सकती है, ठीक है। अपनी सिचुएशन को एनालाइज करो, ठीक है, अपने चैलेंजेस को आइडेंटिफाई करो, फिर देखो कि हाँ जी आप कैसे कर सकते हो और अकॉर्डिंगली अपने डिसीजन बनाओ, ठीक है। अगर मैं जॉब की बात करूँ गाइज, डेफिनेटली लोगों को प्रॉब्लम आ रही है आज की डेट में, स्पेशली अगर मैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की बात करता हूँ। इसीलिए मैं कहता हूँ अगर तो आप विद इन सिटी रहोगे फिर तो आपको दिक्कत आएगी, आउटस्कर्ट्स में हो सकता है आपको जॉब मिल जाए, उसमें ज़्यादा चांसेस है। प्लस एक गुड न्यूज़ ये है गाइस कि सितंबर ऑनवर्ड्स कहीं ना कहीं ओपनिंग्स शुरू हो जाती हैं, लोगों को काम मिलना शुरू हो जाता है, क्योंकि फिर आगे धीरे धीरे करके फिर से क्रिसमस स्टार्ट होगा तो डेफिनेटली गाइस वो लॉजिस्टिक का काम भी थोड़ा स्पीड अप होता है डेफिनेटली। तो उसमें गाइस एक पॉजिटिव साइन है। बट ओवरऑल अगर मैं कहूँ मार्केट स्लो है भाई, ठीक है, जॉब्स की दिक्कत आ रही है लोगों को डेफिनेटली, ठीक है। और जो लोग ये भी कहते हैं ना कि हाँ जी भाई हमने भी ये किया था तो सेम सिचुएशन है, ये हो रहा है वो हो रहा है, हमने 2 साल 4 साल पहले ये किया था, भाई 2-4 साल पहले इतने कॉलेजेस नहीं थे। अब देख लो छोटे छोटे प्लाजा में कॉलेज देखे हैं ना, छोटी छोटी बिल्डिंग्स बना रखी हैं। एक बच्चा 20 से 25 हज़ार, ठीक है जी, करके आता है, भर के आता है जी। जीआईसी हो गया 10 हज़ार के आसपास, ठीक है, उसके 15 16 20 हज़ार की फ़ीस हो गई, जस्ट इमेजिन। फिर यहाँ की फिर फीस भरता है। और कॉलेजेस का साइज़ देखा है छोटे छोटे। और स्टूडेंट्स को भी ये होता है भाई ठीक है स्टडी स्टूडी गई बाढ़ में भाई, मुझे वर्क परमिट चाहिए, उसके बाद Canada की पीआर देख लेंगे। तो भाई दोनों सब दोनों साइड से ही है भाई, ये सिर्फ कॉलेज का कसूर नहीं है, स्टूडेंट्स का भी कसूर है इसमें तो, ठीक है। वो भी क्वालिटी देख नहीं रहे एजुकेशन को लेके, बस ये Canada आना है, Canada आना है, Canada आना है, पैसे लगा दो जितने मर्जी, Canada आना है जी। ये दिक्कत हो रही है भाई। जब स्टडी कंप्लीट हो जाती है फिर वर्क परमिट पे आते हैं, फिर और जॉब्स करनी पड़ती हैं, ये करना पड़ता है। इवन यार मैं कहता हूँ पीआर हो भी गई, सो what, PR हो भी गई, जॉब तो चाहिए होगी ना आपको अच्छी, कि सारी उम्र बस ऐसी वैसी जॉब्स ही करनी है, ये भी तो सोचना पड़ेगा ना। तो भाई बहुत सारी चीज़ें हैं भाई, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मुझे लगता है कि उसके बेसिस पे सोचना जो 2020 में हुआ, 21 में हुआ या उससे पहले हुआ कि हाँ जी भाई आज की डेट में भी यही होगा, भाई सिचुएशन अलग है, सर्कमस्टांसेस बिल्कुल अलग हैं। उस टाइम पे ना इतने बच्चे थे, ठीक है जी, ना इतने कॉलेजेस थे और मार्केट भी अच्छी थी, तो काम मिल रहा था। अगर आज की डेट में मैं किसी को बोलूँ भाई सिक्योरिटी ले ले, मैं नहीं बोलूँगा। लेकिन जब मैं आया था तब मैं कहूँगा कि हाँ जी भाई सिक्योरिटी का लाइसेंस ले लो, तब मैं कहूँगा कि हाँ जी भाई फॉकलिफ्ट ऑपरेटर का लाइसेंस ले लो। आज की डेट में मैं कहूँगा भाई 100 में से मुझे लगता है 80 लोगों के पास होगा, ठीक है ना। तो सप्लाई डिमांड वही केस आ जाता है गाइस, ठीक है। एक मार्केट की रिक्वायरमेंट होती है, मार्केट की डिमांड होती है, आपको अकॉर्डिंगली चीज़ें देखनी होती हैं। It's not like कि हाँ उसने किया था उस टाइम पे मैं भी कर लेता हूँ। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, ठीक है जी, हाँ जी मेरे पास तो सिक्योरिटी का लाइफ, भाई जब सिक्योरिटी चाहिए ही नहीं, डिमांड ही नहीं है आज की डेट में, ऑलरेडी इतना बच्चा हो चुका है लाइसेंस होल्डर, तो भाई नहीं चाहिए तो क्यों कर रहे हो, कुछ और देखो, कोई और स्किल देखो। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ भाई कोर्स वो लेके आओ जिसमें आप कुछ सीखो, जिसमें आपकी कोई स्पेशलाइजेशन आए, जिसमें आप कुछ एक्चुअल में स्किल गेन करो, ताकि आप once you are done with the study आपके पास आपके पास ऑप्शंस हो अच्छी जॉब्स की, ठीक है ना। ये चीज़ें हैं। तो इसलिए गाइस मैं वही डिस्कशन करना चाहता था कि हाँ भाई जो लोग कहते हैं ना कि हाँ भाई जॉब्स नहीं है, स्टूडेंट्स ऐसी लाइनों में लगे हुए हैं, आ, हमें भी लगना पड़ा था, इसलिए इसका इसका इतना बड़ा इशू मत बनाओ, ठीक है। तो भाई ऐसा नहीं है, ठीक है। उस टाइम पे इतना इतनी बुरी हालत नहीं थी जितनी आज की डेट में है, ठीक है। काम भी था और बच्चे भी कम थे, तो डेफिनेटली गाइस कंपटीशन भी कम था। ऑब्वियसली यार अब 7 पोजीशंस के लिए मान लो या 10 पोजीशन के लिए अगर उस टाइम पे 100 लोग अप्लाई कर रहे थे या 200 अप्लाई कर, आज की डेट में भाई 1000 करेंगे डेफिनेटली। इतने कॉलेज खुल गए हैं और हर कॉलेज की सीट फुल है भाई, तो डेफिनेटली भाई लोग ज़्यादा हैं तो कंपटीशन ज़्यादा होगा। तो लाइनें जब भाई 10 लोगों की थी पहले, अब 50 की होएंगी, 100 की होएंगी, डेफिनेटली क्यों नहीं होएगी, और हर जगह होएगी। सो भाई जो भी लोग आ रहे हैं प्लीज़ अपना माइंडसेट उसी हिसाब से बना के आओ, उसी हिसाब से अपनी परसेप्शन बना के आओ कि भाई आपको एफर्ट्स, एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने पड़ेंगे, आपको अपनी यूएसबी देखनी पड़ेगी कि हाँ जी भाई चल क्या रहा है आज की डेट में, ठीक है ना। This is very important. तो ये था गाइस, मैं आप लोगों के साथ यही डिस्कशन करना चाहता था कि मैं मैं नहीं चाहता गाइस कोई गलत माइंडसेट लेके आए यहाँ पे, ठीक है। आज की डेट में अगर आप आ रहे हो गाइस ब्रैम्पटन, मिसीसागा, इटोबिको, टोरंटो या किसी भी ऐसी सिटी में जहाँ पे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लोग हैं, वहाँ पे जॉब लेनी गई आज की डेट में कहीं ना कहीं दिक्कत होगी, ठीक है। सितंबर इनटेक है, मे बी आपका लक काम कर जाए, आपके एफर्ट्स काम कर जाएँ, बट हाँ ओवरऑल अगर मैं कहूँ जॉब्स की दिक्कत है और ऐसा भी नहीं है कि जॉब्स नहीं है, बट हाँ ओवरऑल मार्केट डेफिनेटली स्लो है, ठीक है। तो I hope आपको गाइज इन्फॉर्मेटिव लगी होगी ये video. In case you have any question, any queries आप पूछ सकते हो, डिस्कस कर सकते हैं गाइज, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो आप। बाकी गाइज मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Naib अंडरस्कोर संघेर के नाम से हूँ जी। And I see you next time guys with topic and discussion. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ सब्सक्राइब करो यार, ठीक है। I see you next time guys, bye bye, take care, love you, bye bye.